जे गनेश जे गनेश जे गनेश गनेश गरेवा इस लेवा जोने श्राम सिर्फ अलाई की पूज़ा, अलाई की परस्ति शिकाता है, जो इसका पाबन है वो मुस्लिम है कि वो खुद मुसलमान नहीं हैं जो मतलब वेदवाव करना चाहते हैं हिंदुस्तान में रहके हिंदुस्तान जैसी कोई बात नहीं करते में आचे लस्तान तंत उनऩीजें जैसी सबस्कुनिट लावावा डीज़ स्मया LETा ले कि वो prevention आचे हिंदुक युलकेशब करते हैं अलाव मत्रों सबस्क्राव सरहें लावाव स्कृतान जैसे ते वंडरुक आपके दोरा गरेची की प्रतवा को गर्में इसको लेकर मुल्ला और मौलवियों के भिवादत बयान सामने आ रहा है रहना का है कि जो हिंदु देवी देवताओं की पूजा करता है वो मसल्मान नहीं हो ज़ता है क्या कहींगी आप में कहूंगी कि वो खुद मुसल्मान नहीं है जो मतलब वेदवाव करना चाहते हैं हिंदुस्तान में रहके हिंदुस्तान जैसी कोई बात नहीं करते वो असली मुसल्मान नहीं है यह जहती लोग हैं, जो इस तरह की बाते करते हैं, फत्वे जारी करते हैं, यह जानते नहीं है, सही क्या है, गलत क्या है, इनको बोलने से मतलब, अगर सच्चे मुसलमान होते, तो इस तरह की बाते नहीं करते हैं, मैं तो पूजा सुरू से करती चली आई हूं, और कोई भी तो, प्हटन कोई भी बेदवाओ नहीं मानती हूं, और मैं इसी तरह शारे तवहार मनाती हूं, । और यह लोग पहले भी मेरे उपर फद्वीजारी कर चुके हैं, इसी तरह बोल चुके हैं। मेरे पॉस्टर पहले भी नहोंने लगवाए थे इसलाम से खारिच करने के लेकिन मैंने कभी हार नहीं मानी अपने देश के लिए मैं कुछ करना चाहती हूं मैं चाहती हूं इसी तरह एकता रहे सभी हिंदु मुसल्मानों में कोई भेदवाओ ना रहे मैंने भगवान गड़ेश जी की मूर्ती स्ताफित की अपने घर में आज हो गए साथ दिन के लिए किये आज तीसरा दिन है मैं अपनी तो मुसल्मान नहीं रहें उनकी तोब आसी सौच वाले होते तो वह एसी बात नहीं बोलते हिंदु मत और हिंडुों के यहां गनेश एक बड़े देउता है जो अपल और मने जाते हैं शाधी भीया की रुकावटों को दूर करने के लिए उसे पूल्या की जाती है जहां तक मसला है इसलाम का, तो इसलाम सिर्फ अल्लाह की पूजा, अल्लाह की परस्तिश सिखाता है जो इसका पाबंद है वो मुस्लिम है, यह है दो टोक फैसला और दो टोक बात अब अगर कोई इसके खिलाफ करता है तो वो अपने मदहब के खिलाफ करता है और वो हुक्म जारी होगा जो हुक्म इसलाम के या मदहब के खिलाफ करने का होता है ये दो बातें बिल्कुल वाज़े हैं